ये रेड हो जाना चाहिए। बस अब बच्चे आपको सुन सकते हैं।
क्या डाला फिर? संदेश।
Hello hello, good afternoon dear student, make it easy online platform में आप सभी का स्वागत है बेटा। सर सर वेट कर रहे हैं, आ जाइए बेटा, आ गए बेटा। तीन बजे लाइव क्लास होती है। वेल्डर ट्रेड का पूरा कोर्स कीजिए ना सर प्लीज। बिल्कुल बेटा करेंगे करेंगे, आप चिंता ना कीजिए, वेल्डर के लिए पूरा कोर्स करेंगे। आप थोड़ा अभी थोड़ा बेटा पेशेंस रखें, सब सब होगा बेटा। प्लीज प्लीज अपने कलीग्स को शेयर कर दीजिए बेटा, जल्दी से जल्दी ऑनलाइन आ जाइए। Please like share and subscribe. जल्दी बेटा लाइव आ जाइए, फिर शुरू करते हैं हम। सर डिप्लोमा वाले देख सकते हैं बेटा, कोई भी देख सकता है, अगर आपके काम का है तो सब लोग देखें। Pankaj Sharma hello, good afternoon. Kumar Chandan good afternoon. Nitish Kumar hello. चलो बेटा शुरू करते हैं। बेटा हम कल गैस वेल्डिंग पढ़ रहे थे, थोड़ा टेक्निकल प्रॉब्लम्स आ गई थी, मैं आपको पिक्चर्स नहीं दिखा पाया था। आज पिक्चर्स के साथ आपको थोड़ा बताता हूं मैं। ये बेटा गैस वेल्डिंग का हमारा पूरा सेटअप है बेटा, पूरा सेटअप जो है आपको अगर स्क्रीन पे दिख रहा होगा, गैस वेल्डिंग का पूरा का पूरा सेटअप है ये। यहां पर आपको दो सिलेंडर दिख रहे हैं बेटा, दो सिलेंडर दिख रहे होंगे, एक छोटा सा सिलेंडर है और एक आपको लंबा सा सिलेंडर दिख रहा होगा। छोटा वाला सिलेंडर बेटा, ये वाला जो सिलेंडर है, छोटा वाला सिलेंडर, ये है आपका एसिटाइलिन का। छोटा वाला सिलेंडर जो है आपका वो एसिटिलीन का है। और मैंने आपको कल भी बोला था बेटा, एसिटिलीन का जो सिलेंडर होता है in comparison of oxygen cylinder के, क्या होता है आपका छोटा होता है और व्यास में जो हमेशा क्या होता है वो बड़ा होता है। तो अगर मैं कहूं, अगर मैं बात करूं बेटा, मेरी आवाज आ रही है? गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून, मेरी आवाज आ रही है ना बेटा साफ? ओके। तो मैं हम बात कर रहे थे बेटा कि छोटा वाला जो सिलेंडर है ये आपका एसिटिलीन का है, मतलब सी टू एच टू का है। इसका जो साइज है बेटा, अगर मैं साइज की बात करूं, इसका जो साइज होता है ये छोटा होता है in comparison of oxygen cylinder, और इसका जो व्यास होता है वो क्या होता है, थोड़ा बड़ा होता है।
मेरी बात क्लियर होगी बेटा? इधर आपको जो सिलेंडर दिख रहा है बेटा, इधर जो आपका सिलेंडर दिख रहा है, जो आपको लंबा सिलेंडर दिख रहा है, ये आपका किस चीज का सिलेंडर है बेटा? ये है ऑक्सीजन का सिलेंडर। और अगर मैं बात करूं इसके साइज की, अगर मैं बात करूं तो in comparison of acetylene cylinder ये हमेशा क्या होता है, लंबा होता है, और व्यास में क्या होता है, ये पतला थोड़ा। अगर मैं यहां पर व्यास बड़ा लिख रहा हूं, लिख रहा हूं, इसका मतलब है इन कंपैरिजन ऑफ दूसरा जो इसके साथ सिलेंडर है, चाहे वो ऑक्सीजन हो या फिर आपका एसिटिलीन का सिलेंडर हो। इतनी बात बेटा मेरे क्लियर होगी। ये पूरा का पूरा सेट अगर आप देख रहे होंगे बेटा, तो एक एसिटिलीन का सिलेंडर है, दूसरा आपका किस चीज का है, ऑक्सीजन का है। बेटा ये वाला जो सिलेंडर आपको दिख रहा है यहां पर, एसिटिलीन का जो सिलेंडर दिख रहा है यहां पर, ये क्या है, कॉम्प्रेस सिलेंडर है। ये क्या है आपका कॉम्प्रेस सिलेंडर है, मतलब इसमें एसिटिलीन जो भरी गई है वो कॉम्प्रेस करके भरी हुई। मैंने बेटा आपको कल भी बताया था कि एसिटिलीन को, एसिटिलीन को कॉम्प्रेस करके भरना किसको, सी टू एच टू को, सी टू एच टू को कॉम्प्रेस करके भरना चुनौतीपूर्ण होता है। क्यों होता है बेटा, क्यों होता है, क्यों? क्योंकि हाई प्रेशर में, हाई प्रेशर में इसका क्या होने लग जाता है, थर्मल डिकम्पोजिशन होने लग जाता है बेटा। उस कारण क्या हो सकता है, आपका एक्सप्लोजन होने का खतरा होता है। इसलिए इसको हाई प्रेशर पे स्टोर करना बहुत खतरनाक माना जाता है। जनरली 0.7 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर से ऊपर इसको स्टोर करना जो है प्योर फॉर्म में बहुत खतरनाक होता है, या फिर हम बोलते हैं कि नहीं कर सकते हम। इसीलिए इस, इस चुनौती को, इस चुनौती को कम करने के लिए हम क्या करते हैं, इसको, इसको में मिलाते हैं बेटा, हम मिलाते हैं लिक्विड एसीटोन। क्या मिलाते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा, एग्जाम में बहुत पूछा गया है। इस चुनौती को कम करने के लिए हम क्या करते हैं, इसमें, इसमें लिक्विड एसीटोन मिला देते हैं, फिर जाके मेरा क्या बन जाता है, उसके बाद बन जाता है मेरा डीए। आपने शॉर्टकट में देखा होगा, इसको कहते हैं बेटा डिसॉल्व्ड एसिटिलीन।
इतनी बात मेरी क्लियर होगी बेटा? कॉम्प्रेस करके जब हम एसिटिलीन को भरते हैं तो उस सिलेंडर में जो आपकी एसिटिलीन होती है वो बेटा प्योर फॉर्म में नहीं होती है, वो क्या होती है, वो डिजॉल्व्ड एसिटिलीन होती है। और उसको डिजॉल्व्ड एसिटिलीन बनाने के लिए हम क्या करते हैं, उसमें लिक्विड एसीटोन मिलाते हैं। मेरी बात क्लियर होगी? बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा। यहां से एक चीज निकल के आई कि जो मेरा ऑक्सी ऑक्सी एसिटिलीन का जो सिलेंडर है, इसमें जो है मेरी गैस होती है एसिटिलीन, वो प्योर फॉर्म में नहीं होती है, वो क्या होती है, डिजॉल्व्ड होती है। उसको डिजॉल्व करने के लिए क्या करना पड़ता, क्यों मैंने आपको कल बता चुका हूं बेटा, ये जो है बहुत फ्लेमेबल गैस है, अनस्टेबल गैस है, हाई प्रेशर पे स्टोर करना इसको बहुत खतरनाक होता है, हल्के से हिल ढुल के ये रिएक्शन शुरू हो जाती है इसमें और एक्सप्लोजन कर सकता है। तो इन सब चीजों को, इन सब चुनौतियों को कम करने के लिए हम क्या करते हैं, इसको डिसॉल्व कर देते हैं। और डिसॉल्व करने के लिए हम क्या मिला रहे हैं इसमें, लिक्विड एसीटोन। इतनी चीज क्लियर होगी? इतनी चीज बेटा क्लियर होगी? आईटीआई एंड डिप्लोमा डिग्री अगर किसी के पास तो है तो वो हाँ ओके ठीक है, ठीक है बेटा, इतनी मेरी, इतनी बात मेरी क्लियर होगी। इसके अलावा बेटा इसमें, इसके अलावा इसमें कुछ मटेरियल मिलाते हम, जैसे आपका कोक, एस्बेस्टोस। ये क्या करता है बेटा, ये क्या करता है आपका जो तरल पदार्थ, लिक्विड पदार्थ है, इस क्यों ये जो, ये जो पदार्थ इसमें हम मिला रहे हैं इसमें क्या होती है, छिद्र युक्त होते हैं, स्पॉन्जी टाइप के होते हैं। ये क्या करता है, अपने अंदर इन तरल लिक्विड पदार्थों को समा लेता है। तो वहां पर क्या करता है, इसका क्या रोल है वहां पर, ये क्या करता है, अंदर अगर कुछ रिएक्शन हो भी जाए तो अंदर के जो तापमान है उसको मेंटेन रखता है, वहां तापमान बढ़ने नहीं देता, उस तापमान को अंदर का जो एटमोस्फेयर है गैस सिलेंडर के अंदर उसके तापमान को मेंटेन रखता है। इसके अलावा अगर वहां पर कोई खाली स्पेस है तो वहां पर खाली स्पेस नहीं रहने देता। मेरी बात क्लियर होगी बेटा? इतनी बात मेरी क्लियर होगी? तो को, चार, इसको लिखेंगे बेटा हम चारकोल। इसके अलावा अगर आप सिलेंडर देख रहे होंगे बेटा, इसमें फ्यूजिबल प्लग लगे हैं। अब फ्यूजिबल प्लग क्या होता है बेटा, मैं आपको बहुत आसान तरीके से समझाता हूं। सब लोगों ने आपने प्रेशर कुकर देखा होगा, आप सभी ने प्रेशर कुकर घर में देखा होगा। अगर प्रेशर कुकर का ढक्कन अगर आपने देखा होगा तो उसका जो हैंडल होता है उसके जस्ट नीचे एक प्लग लगा होता है वहां पर, और वही प्लग जो हमारा क्या है वो फ्यूजिबल प्लग होता है। क्यों लगाया जाता है बेटा वो? कभी क्या होता है, कभी कभी क्या होता है, सिलेंडर के अंदर टेम्परेचर अगर बढ़ भी जाए, टेम्परेचर अगर बढ़ जाए तो क्या होता है, वो ऐसे मटेरियल का बना होता है कि अगर एक एक सुटेबल टेम्परेचर के बाद अगर वहाँ अंदर टेम्परेचर बढ़ना शुरू हो जाता है तो वो क्या हो जाएगा, मेल्ट हो जाएगा। लो मेल्टिंग पॉइंट कुछ मटेरियल का आपका बना होता है, उसके बाद क्या होगा, वो गल जाएगा, वो पिघल जाएगा और जो आपके अंदर की जो गैस है वो एकदम बाहर निकल जाएगी। तो इससे क्या होगा, अगर गैस आपके अंदर निकल गई बाहर, इससे क्या होगा, आपका एक्सप्लोजन जो है वो बच जाएगा। अगर आपका कुकर फटेगा नहीं, अदरवाइज क्या होगा, गैस आपके अंदर ही रही, प्रेशर अंदर में बनता रहा, तो क्या हो जाएगा, एक टाइम के बाद आपका कुकर फट जाएगा। इसको बचाने के लिए हम क्या कर रहे हैं, वहाँ पर फ्यूजिबल प्लग लगा रहे हैं, ताकि वो वहाँ से क्या हो जाए, वो मेल्ट हो जाए और अंदर की जो गैस है वो एकदम बाहर निकल जाए। तो वही चीज बेटा यहाँ पर फॉलो हो रही है, यही काम यहाँ पर फ्यूजिबल प्लग का है। आप देख रहे होंगे फ्यूजिबल प्लग किस किस सिलेंडर में ऊपर भी लगे होते हैं, ठीक, एक्स्ट्रा सिक्योरिटी के लिए। तो ये चीज होगी बेटा बेटा फ्यूजिबल प्लग। इसके अलावा बेटा यहाँ पर आप देख रहे होंगे, यहाँ पर लगाओ, देखो प्रेशर रेगुलेटर ऐसे लगते हैं यहाँ पर। ये प्रेशर रेगुलेटर अभी हम आगे डिस्कस करेंगे। प्रेशर रेगुलेटर है ये, ये आपका क्या है, ये आपका ये वाल्व है, ये गैस का आपका वाल्व है। अब देखो क्या क्या दिख रहा है बेटा आपको इसमें, ये दिख रही है आपको blow pipe, fuel gas hose भी आपको इसमें दिख रही होगी, हम कल पढ़ पढ़ चुके हैं। इसका जो कलर होता है बेटा, सिलेंडर का जो कलर होता है, अगर मैं एसिटिलीन की बात करूँ तो इसका कलर क्या होता है आपका, मैरून। और ऑक्सीजन का जो कलर होता है वो क्या होता है आपका, ब्लैक। इसके अलावा बेटा दो होस पाइप मुझे यहाँ पर दिख रहे हैं। होस पाइप एक आपका कौन सा है, एक एसिटिलीन का है और एक कौन सा है आपका ऑक्सीजन का, ऑक्सीजन का। मैंने आपको कल भी बताया था बेटा, एसिटिलीन का जो होस पाइप होगा उसका जो कलर होगा, कलर होस कलर, एसिटिलीन का जो होस का कलर होगा वो क्या होगा आपका, रेड। और ऑक्सीजन का जो होस पाइप होगा उसका जो कलर होगा, होस कलर, वो होगा आपका क्या, ब्लू। एक चीज बेटा मैं आपको अभी क्लियर कर दूँ, आपकी बहुत सारी क्वेरी आ सकती है। आप लोग बोलोगे सर हमने तो पढ़ा है कि जो ऑक्सीजन का जो सिलेंडर होता है उसका जो होस पाइप का कलर होता है वो ब्लैक होता है, सारी बुक्स में लिखा है, और एसिटिलीन का जो सिलेंडर होता है उसका होस का कलर जो होता है वो रेड होता है। मैं आपको एक चीज यहाँ पर क्लियर कर दूँ बेटा, आप कोई सी भी बुक पढ़ो, लेकिन बीआईएस के नॉर्म्स के अनुसार, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड के नॉर्म्स के अनुसार जो होस पाइप के कलर कोडिंग है उसमें एसिटिलीन का जो होस पाइप होगा वो हमेशा रेड होगा, और आपका जो ऑक्सीजन सिलेंडर होगा, ऑक्सीजन का जो होस पाइप होगा उसका कलर हमेशा ब्लू होगा अकॉर्डिंग टू बीआईएस नॉर्म्स। इतनी बात क्लियर होगी, इतनी बात क्लियर हो गई, ठीक, इतना हमारा हो गया बेटा। इसके बाद चलते हैं हम इसके बाद चलते हैं बेटा हम, ये क्या है आपका ब्लो पाइप, इसको हम आगे डिस्कस करेंगे अभी, ठीक। इतनी सब चीजें क्लियर होगी बेटा। नेक्स्ट स्लाइड में हम चलते हैं। ये बेटा ऑक्सीजन सिलेंडर के जस्ट ऊपर, ऑक्सीजन सिलेंडर जो होता है या फिर एसिटिलीन सिलेंडर, उसके जस्ट ऊपर जो लगता है इसको हम क्या कहते हैं बेटा, इसको कहते हैं हम वाल्व। इसको हम ये क्या है आपके वाल्व। ये किसके ऊपर लगता है, जस्ट ऊपर लगता है आपका किसके, सिलेंडर के। देखो सिलेंडर के अंदर से गैस आएगी और यहां पर क्या लगेगा, इधर साइड आपका क्या लगेगा, इस साइड क्या लगेगा आपका, एक साइड लगेगा आपका प्रेशर रेगुलेटर, इधर लगेगा आपका pressure regulator. Gas cylinder, gas coming from cylinder, cylinder के अंदर से आपकी गैस आ रही है। और इधर क्या है ये, ये क्या है आपका, यहां पर क्या होगा आपका रेगुलेटर फिट होगा। यहां पर क्या होगा बेटा, प्रेशर रेगुलेटर आपका, आपका फिट होगा, ठीक। ये आपका व्हील दिया हुआ है ऊपर खोलने बंद करने के लिए, ये आपका कितना आपको खोलते हैं, इसका भी बेटा आपको ध्यान रखना है। आप कभी भी पूरा एसिटिलीन का जो आपका ऊपर व्हील होता है वो आपको पूरा कभी नहीं घुमाते हैं, आप कितना वन थर्ड, वन थर्ड में आपका वन थर्ड या वन फोर्थ में ही आपका गैस जो है वो बाहर निकलनी शुरू हो जाती है। तो इसका भी आप कभी कभी क्वेश्चन पूछ सकता है, तो इसका भी आप ख्याल रखें। जनरली किसका बना होता है सबको पता है बेटा आपको किस चीज का बना होता है, ये ब्रॉन्ज या ब्रास का हमेशा जनरली हम जितने भी आपके ये वाल्व हैं ये बने होते हैं यहाँ पर जो हम यूज कर रहे हैं। इतनी बात क्लियर होगी बेटा। तो ये क्या है आपका, ये वाल्व है जो जस्ट आपके सिलेंडर के ऊपर लगता है। आगे चलें बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज ये है बेटा आपका प्रेशर रेगुलेटर। वाल्व के साथ जो लगता है इसको क्या बोलते हैं हम, प्रेशर रेगुलेटर। हम कल भी पढ़ चुके हैं बेटा, प्रेशर रेगुलेटर जो होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, एक होता है सिंगल स्टेज और एक होता है डबल स्टेज। अंतर क्या है बेटा दोनों में, कोई बहुत ज्यादा अंतर नहीं है, दिखने में दोनों सेम ऐसे ही होंगे, दिखने में दोनों सेम ऐसे ही होंगे। यहां पर क्या है, जो गैस आएगी, अगर ये डबल, सपोज ये, ये, ये क्या है मेरा, ये डबल स्टेज है, ये आपका क्या है, डबल स्टेज आपका रेगुलेटर है, प्रेशर रेगुलेटर। यहां पर क्या होगा, एक ये डबल स्टेज है बेटा, डबल स्टेज प्रेशर रेगुलेटर है। यहां पर क्या होगा, गैस जो आपकी आएगी होस पाइप में वो कैसे आएगी, दो चैम्बर के होते हुए आएगी, दो चैम्बर से होके आएगी। एक चैम्बर बेटा नीचे है, एक चैम्बर आपका नीचे है और एक चैम्बर इसके ऊपर है। इसीलिए अगर आपने देखा होगा इसके साइज में बिल्कुल अंतर हो जाता है, सिंगल स्टेज और डबल स्टेज के साइज में अंतर होता है। ये थोड़ा फूला हुआ होता है, कौन सा, डबल स्टेज। क्यों? क्योंकि इसमें दो चैम्बर होते हैं बेटा, और क्या दोनों में क्या होते हैं आपके, स्प्रिंग कंट्रोल डायफ्राम होते हैं। क्या होते हैं, स्प्रिंग कंट्रोल डायफ्राम होते हैं और नीडल टाइप आपका वाल्व होता है इसमें, ठीक। तो दो जगह से पास होके आपकी क्या आ रही है, उसमें गैस होगा। पहले चैम्बर में जो गैस, गैस आती है बेटा, वो वहां का पूरा सिस्टम जो है ऑटोमेटिक होता है। वहां पर एक स्टेनलेस स्टील की प्लेट होती है, उसके बाद आपकी स्प्रिंग होती है, फिर आपका क्या होता है, स्प्रिंग कंट्रोल डायफ्राम लगा होता है। तो वो वहां से फिक्स होता है कि कितना प्रेशर में जो है, कितना प्रेशर ही वो अलाउड करेगा, किसमें, फर्स्ट चैम्बर में। लेकिन दूसरा जो चैम्बर होता है वहां पर हम रेगुलेटिंग स्क्रू से उसको कंट्रोल कर सकते हैं कितना हमें फ्लो करवाना है आगे। तो यहां पर मैं ये कह सकता हूं कि यहां पर क्या है, थोड़ी डबल सिक्योरिटी है मेरे को मिल रही है डबल स्टेज प्रेशर रेगुलेटर के केस में। सिंगल स्टेज प्रेशर रेगुलेटर का जो बेटा डायग्राम होगा आपका, जो आपको दिखेगा उसका व्यू, वो सेम ऐसा ही होगा। अंतर क्या होगा, वहां पर क्या होगा, जो आपकी गैस फ्लो हो रही होगी वो केवल एक चैम्बर के थ्रू आ रही होगी, उसमें केवल एक चैम्बर होगा। उसमें भी क्या होगा आपका, स्प्रिंग कंट्रोल डायफ्राम लगा होगा और ऊपर क्या होगा आपका, नीडल वाल्व होगा, और जो सीधे किससे कनेक्ट होगा आपका, इस रेगुलेटिंग स्क्रू से। इतनी बात मेरी क्लियर होगी बेटा। डबल स्टेज में दो चैम्बर से आपकी गैस गुजरती है। पहला जो चैम्बर नीचे वाला जो होगा वो ऑटोमेटिक होता है और दूसरे को हम रेगुलेटिंग स्क्रू से क्या करते हैं, रेगुलेट कर सकते हैं, कम ज्यादा कर सकते हैं। इतनी बात मेरी क्लियर होगी बेटा। अब आप यहां पर देख रहे होंगे बेटा दो गेज है, दो गेज यहां पर लगे हैं। एक गेज, अब देखो ये वाला सिरा जो है बेटा इसका, ये कनेक्ट होगा किसमें, ये गैस सिलेंडर के वाल्व में आपका कनेक्ट होगा। इसका मतलब यहां से आपकी गैस का जो फ्लो आ रहा होगा, यहां से इनलेट होगा, यहां से आउटलेट होगा। ये जो बताएगा बेटा ये वाला प्रेशर गेज, ये बताएगा सिलेंडर का प्रेशर, सिलेंडर के अंदर का प्रेशर। इसका मतलब है ये प्रेशर गेज मेरा क्या बोल रहा है कि अंदर सिलेंडर में कितने प्रेशर में जो है गैस है, सिलेंडर के अंदर जो गैस भरी हुई हो उसका प्रेशर क्या है। और दूसरा वाला जो प्रेशर गेज है बेटा ये बता रहा है मेरा, ये कौन सा, जो फ्लो हो रही है।
ये क्या बता रहा है, कितना प्रेशर जो है मेरा ब्लो पाइप में जा रहा है, कितना प्रेशर मुझको चाहिए, वो मैं किससे, रेगुलेटिंग स्क्रू, ये जो है इसको कहता हूं बेटा मैं रेगुलेटिंग स्क्रू। ये क्या है आपका, रेगुलेटिंग स्क्रू, रेगुलेटिंग, रेगुलेटर से बना हुआ बेटा ये रेगुलेटिंग स्क्रू, कम ज्यादा रेगुलेटिंग स्क्रू। इससे मैं क्या कर सकता हूं, इससे मैं कंट्रोल कर सकता हूं कि कितनी गैस यहां से मेरे को चाहिए, वर्किंग प्रेशर मेरे को कितना चाहिए, ये बताएगा आपका वर्किंग प्रेशर, कितने प्रेशर पे आपको काम करना है वो ये बताएगा। मेरी बात क्लियर होगी। उसके अलावा बेटा ये भी आपको बताया, ये दो होंगे प्रेशर रेगुलेटर जो होंगे आपके, दो होंगे, एक लगेगा एसिटिलीन के सिलेंडर पे और एक लगेगा आपका ऑक्सीजन के सिलेंडर पे। तो एसिटिलीन सिलेंडर का जो प्रेशर रेगुलेटर होगा, एसिटिलीन और ऑक्सीजन, दो प्रेशर रेगुलेटर यूज होंगे बेटा, एक एसिटिलीन के लिए एक ऑक्सीजन के लिए। एसिटिलीन वाले में जो थ्रेड कटे होंगे यहां पर, थ्रेड कटे होंगे यहां पर, वो कैसे होंगे, एलएचएस, और ऑक्सीजन वाले में क्या कटे होंगे, आरएचएस। इसका भी आपको ध्यान रखना है। इतनी बात क्लियर होगी बेटा। कुलदीप लहरी बेटा क्यों परेशान हो रहे हो, होगा बेटा सब होगा, आप चिंता ना करें, होगा। DS Khanna good afternoon, Balram Sarkar नमस्कार सर, ब्लैक पेन से लिखिए। ओके बेटा, एक्चुअली अभी पीछे जो मेरा वो है, अभी ब्लैक पेन इस पे नहीं चल सकता है। ठीक है बेटा, इतना क्लियर हो गया। नेक्स्ट स्लाइड में चलता हूं मैं। नेक्स्ट स्लाइड में आपको दिख रहा होगा बेटा, ये बेटा आपका होस कनेक्टर। अब प्रेशर रेगुलेटर के बाद इनका काम होता है, ये कहां पर कनेक्ट होता है आपका, ये लगता है आपका ये वाला जो सिरा है बेटा, ये वाला जो सिरा है ये लगता है आपका किस पे, ये वाला सिरा प्रेशर रेगुलेटर पे लगता है। और इसको कहते हैं क्या बेटा, होस कनेक्टर। इसको क्या कह सकते हैं हम, इसको कहते हैं इसको कहते हैं बेटा होस कनेक्टर। इस वाले सिरे पे, इस वाले सिरे पे यहां पर क्या होता है, होस पाइप कनेक्ट होता है। इस वाले सिरे पे क्या होता है बेटा, होस पाइप कनेक्ट होता है। और कैसे कनेक्ट होता है, अगर मैं ऐसे लगा दूं बेटा हो सकता है प्रेशर से छूट जाए, तो मैं इसके लिए क्या करता हूं, क्लैंप यूज करता हूं। इसको बोलते हैं मैं, इसको क्या बोलूंगा बेटा, होस क्लैंप। इसको बोलूंगा मैं होस क्लैंप। इसके अलावा बेटा आजकल एडवांस होस पाइप भी आ रहे हैं जो डायरेक्ट फिट हो जाते हैं, इनकी जरूरत नहीं पड़ती। उसमें क्या होता है, कनेक्शन जो होता है डायरेक्ट होता है, डायरेक्ट आपका फिट हो जाता है किसमें, प्रेशर रेगुलेटर में। इतनी चीज बेटा क्लियर हो गई, इतनी चीज क्लियर होगी, ओके। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं बेटा, अगर हम इसमें आगे नेक्स्ट बढ़ते हैं, अब आएगा बेटा आपका, ये आ गया ब्लो पाइप। ये क्या आप क्या ब्लो पाइप आ गया बेटा, ब्लो पाइप। यहां पर आपको दिख रहा होगा बेटा दो पाइप दिख रहे हैं, क्यों? एक जो ब्लो पाइप है बेटा आपका ये है गैस वेल्डिंग के लिए, और एक जो ब्लो पाइप है ये आपका गैस कटिंग के लिए। देखो बेटा गैस वेल्डिंग और गैस कटिंग का पूरा जो सेटअप है वो एक जैसा रहता है, पूरा जो सेटअप होता है वो एक जैसा होता है गैस वेल्डिंग का। अंतर क्या होता है वेल्डिंग टॉर्च में, अंतर क्या होता है वेल्डिंग टॉर्च और उसके नोजल में। इवन वेल्डिंग टॉर्च भी अगर ना आप बदलो, आपका जो अगर नोजल बदल दो उससे भी आपकी कटिंग पॉसिबल हो जाती है। लेकिन अगर आपको बहुत, अगर स्पेशल आपको क्या करनी है, आपको कटिंग ही करनी है ऑक्सीएसिटिलीन कटिंग, तो उसके लिए आपको टॉर्च भी बदलनी पड़ेगी। अंतर क्या होता है वहां पर, यहां पर जो बेटा देखो ये सिंपल है आपका, देखो ये सिंपल आपका किस चीज का डायग्राम है, जो आपको फिगर दिख रहा है बेटा, ये है आपका, आ, ब्लो पाइप। देखो ब्लो पाइप से बेटा ये कहा रहा है, एक होस पाइप जो आपका जो आ रहा है वो ऑक्सीजन का आ रहा है, दूसरा होस पाइप जो इसमें कनेक्ट हो रहा है बेटा वो एसिटिलीन का हो रहा है। उसके बाद बेटा इसके आगे आपको क्या दिखा होगा, यहां पर होगा कंट्रोल वाल्व लगे हैं दोनों के, एसिटिलीन के भी और ऑक्सीजन को रेगुलेट करता है कितनी मात्रा में मेरे को चाहिए प्रेशर यहां पर नोजल पे, तो यहां से मैं क्या कर सकता हूं, रेगुलेट कर सकता हूं। अब यहां से मैं उसको खोल खोल के यहां पर क्या करता हूं, ये बीच में क्या है यहां पर, ये आपका मिक्सिंग चैम्बर, ये आपका क्या है, मिक्सिंग चैम्बर। यहां पर जाके दोनों गैस जो है बेटा अच्छी तरीके से मिक्स हो जाती है।
यहां पर जाके दोनों गैस अच्छी तरीके से मिक्स हो जाती है। और ये बेटा क्वेश्चन पूछता भी है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपकी जो ऑक्सी एसिटिलीन गैस वेल्डिंग में आपकी जो गैस है वो कहां पर मिक्स होती है, वो कहां पर होती है, मिक्सिंग चैम्बर। कभी ये भी पूछ सकता है कि मिक्सिंग चैम्बर कहां पर होता है, तो मिक्सिंग चैम्बर कहां पर होता है आपका, ब्लो पाइप पे। मेरी बात क्लियर होगी। उसके बाद जो है आपका नोजल के थ्रू गैस आपकी बाहर निकलती है। अब हम कल भी डिस्कस कर चुके हैं बेटा, आपके जो ब्लो पाइप है वो भी दो टाइप के लिए होता है, कि हमने कल डिस्कशन किया था कि वेल्डिंग जो है बेटा दो टाइप की होती है, या फिर मैं कहूं दो सिस्टम से वेल्डिंग हो सकती है, और दोनों सिस्टम में अलग क्या है, एसिटिलीन को प्रोड्यूस करने का तरीका। एसिटिलीन का उत्पादन हम कार्यस्थल पे ही करें, वर्किंग प्लेस पे ही करें, या फिर मार्केट से सिलेंडर के, कॉम्प्रेस सिलेंडर के फॉर्म में हम लेके आए। अगर मैं वर्किंग प्लेस पे अपनी एसिटिलीन गैस को बना रहा हूं तो मैंने उसको क्या बोल दिया, low pressure gas, low pressure welding system. और अगर मैं मार्केट से भरा हुआ सिलेंडर जिसमें क्या है कॉम्प्रेस सिलेंडर भरी, कॉम्प्रेस गैस भरी है, वो लेके आता हूं और अपना वेल्डिंग करता हूं, तो मैं उसको क्या बोलूंगा, ये हाई प्रेशर सिस्टम है। दोनों सिस्टम के लिए बेटा, दोनों टाइप की वेल्डिंग के लिए आपकी जो ब्लो पाइप जो यूज होते हैं वो अलग-अलग होते हैं। हाई प्रेशर गैस वेल्डिंग के लिए आप क्या करते हैं, high pressure blow pipe use करते हैं। हाई प्रेशर गैस वेल्डिंग के लिए high pressure, high pressure blow pipe use करते हैं। हाई प्रेशर गैस वेल्डिंग के लिए high pressure blow pipe use करते हैं। और लो प्रेशर, लो प्रेशर बेटा, जैसे ही मैं हाई प्रेशर अगर बोल दूं ना वेल्डिंग में, gas welding, high pressure gas welding, वैसे ही आप समझ लीजिएगा हाई प्रेशर का मतलब कॉम्प्रेस गैस सिलेंडर की फॉर्म में एसिटिलीन है। और जैसे ही मैं लो प्रेशर बोलूं आप समझ लेना कि कार्यस्थल पे ही क्या कर रहा हूं मैं, गैस का उत्पादन कर रहा हूं, वहीं पर गैस को प्रोड्यूस कर रहा हूं। कैसे, कल मैंने आपको बताया था कार्बेट होता है एक, कैल्शियम कार्बाइड, जिसको आम पकाने की दवाई भी बोलते हैं आम भाषा में, उसको पानी में डाल के जो गैस निकलती है वो क्या है आपके, एसिटिलीन है। सिंपल भाषा में अगर बोलूं मैं तो वाला जो सिस्टम है बेटा वो कौन सा है, low pressure system. Low pressure, low pressure गैस वेल्डिंग के लिए लो प्रेशर, बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा ये, लो प्रेशर गैस वेल्डिंग के लिए इंजेक्टर टाइप, इंजेक्टर टाइप, और इंजेक्टर किससे बना बेटा? इंजेक्शन से, इंजेक्ट करना, injector type blow pipe use करते हैं। यहां पर एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा, आप किस कोई सी भी ब्रांच के हो आपको ये नॉलेज होना चाहिए। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पर, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट निकल के आता है बेटा, लो प्रेशर गैस वेल्डिंग के लिए आप कौन सी यूज कर रहे हैं? Injector type blow pipe. Injector type blow pipe जो है बेटा, आप इसके लिए तो करते ही हैं लो प्रेशर के लिए, हाई प्रेशर के लिए भी यूज कर सकते हैं, लेकिन हाई प्रेशर ब्लो पाइप को आप इसके लिए लो प्रेशर के लिए यूज नहीं कर सकते। हाई प्रेशर वाले को आप लो प्रेशर के लिए यूज नहीं करते हैं। इंजेक्टर टाइप में क्या होता है बेटा, क्या होता है लो प्रेशर में क्या होता है, एसिटिलीन का प्रेशर ज्यादा नहीं होता है, जितनी हमारी रिक्वायरमेंट होती है उतनी हम बनाते हैं, इतना उसका प्रेशर नहीं है कि वो मिक्सिंग चैम्बर में जाके अच्छी तरीके से अपने आप मिल जाए। ऑक्सीजन का प्रेशर आ रहा है लेकिन एसिटिलीन का नहीं आ रहा है। तो अब क्या करते हैं बेटा, ऑक्सीजन को बहुत तेजी से इंजेक्ट कराया जाता है एकदम। उससे क्या होता है, आपका जो एसिटिलीन है वो अच्छी तरीके से मिल जाती है, उसके बाद आपको इस ओपनिंग से बाहर निकल जाती है। यह है इंजेक्टर टाइप आपका ब्लो पाइप। तो हमेशा आप ध्यान रखिए, इंजेक्टर टाइप ब्लो पाइप जो है वो लो प्रेशर के लिए यूज करते हैं, लेकिन उसको हाई प्रेशर के लिए भी यूज कर सकते हैं। But high pressure blow pipe को लो प्रेशर गैस वेल्डिंग के लिए यूज नहीं कर सकते। ये पॉइंट नोट कर लो बेटा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा, नोट कर लो। दूसरा चीज जो देख के ही समझ आ रहा है, गैस वेल्डिंग जो टॉर्च, गैस कटिंग जो टॉर्च होती है बेटा, गैस कटिंग जो टॉर्च होती है, इसमें आपने देखा होगा बेटा, इसमें क्या है आपके तीन पाइप है, तीन पाइप है, ऊपर वाले में दो पाइप है, इस वाले में कितने हैं? तीन पाइप। इन दो, इन दो में एक में तो आ रहा होगा बेटा सी टू एच टू, और इसमें तो आ रहा होगा बेटा सी टू एच टू और इसमें आ रहा होगा ओ टू, और सेम इसी में हो रहा होगा, इस वाले में और इस वाले में, इसमें O2 और ऊपर वाले में सी टू एच टू। लेकिन, लेकिन बेटा यहां पर तीन दिए हैं, यहां पर तीन दिए हैं, तीन क्यों दिए हैं? उप-, सबसे ऊपर वाला जो है बेटा, इससे क्या निकलता है? Pure jet of O2। मैंने जेट क्यों लिखा बेटा? हाई प्रेशर, बहुत हाई प्रेशर से जो है यहां पर क्या किया जाता है, ऑक्सीजन का फ्लो कराया जाता है इस पाइप से। अभी आप और अच्छी तरीके से समझेंगे जब मैं आपको नोजल बताऊंगा। इसीलिए देखो बेटा, इसीलिए यहां पर क्या दिया हुआ है, एक लीवर दिया हुआ है, यहां पर लीवर दिया होगा। कटिंग में क्या करते हैं आप, कटिंग में क्या करते हैं बेटा आप, पहले हीट करते हैं अपने मेटल को। जब वो हीट हो जाता है उसके बाद जो ये जेट आता है बेटा, ऑक्सीजन का जेट, ये लीवर दबाया जाता है और वो काटते हुए आगे बढ़ता है। मेरी इतनी बात क्लियर हो गई बेटा? इसमें किसी को कोई प्रॉब्लम? सिंपल है। दूसरी चीज आप देख रहे होंगे बेटा, गैस कटिंग जो होती है उसकी जो नोजल होती है वो 90 डिग्री पे होती है। कटिंग जो होती है हमेशा, ये समझ लो ये 90 डिग्री है, ऐसे कटिंग होगी 90 डिग्री पे। लेकिन ये देख रहे हो आप एंगल लगभग 120 डिग्री के आसपास होगा, 110 120 डिग्री के आसपास। और इन जनरल कभी क्वेश्चन पूछ भी देता है बेटा, तो अगर आपसे इन जनरल कभी क्वेश्चन पूछता है कि कितना होता है, तो वहां पर ऑप्शंस आते हैं आपके 120 डिग्री होगा, किसका एंगल, ये। अब ये एंगल भी बेटा डिपेंड करता है, ये cutting, method of cutting, technique of cutting, कितना एंगल, कौन से मेटल को काट रहा है, उस पर एंगल पे डिपेंड करेगा ये आपका वेल्डिंग। सॉरी, क्लियर बात होगी इतनी बेटा, इतनी बात क्लियर होगी। इसकी जो आपको जो ये आपका जो इसकी जो नोजल होती है 90 डिग्री पे कट करती है, इसकी जो नोजल होती है 90 डिग्री पे नहीं होती है, ठीक। ये लगभग कितनी होती है आपकी 120 डिग्री पे बेंट होती है, बेंट होती है। कटिंग कितना एंगल पे करती है ये बेटा अलग सा टॉपिक है आपको, क्या मेथड है, क्या टेक्निक है वेल्डिंग कटने के, कौन से मेटल को कटने के लिए कितना एंगल रखना पड़ता है वेल्डिंग के केस में, वो अलग चीज है बेटा, हम आगे डिस्कस करेंगे। तो इतना चीज मेरे को लग रहा है आपको क्लियर हो गया होगा बेटा। और अगर मैं मेटल की बात करूं बेटा, ये सारे के सारे, चाहे वाल्व की बात करूं, चाहे आपका इसकी बॉडी की बात करूं, जनरली ब्रास और ब्रॉन्ज के आपके बने होते हैं, ठीक। आगे बढ़ते हैं बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज, ब्लो पाइप का लास्ट और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, यही चीज है जो बेटा जो वेल्डिंग और कटिंग को अलग करती है। पूरे वेल्डिंग सेटअप का अगर मैं कहूं तो यही एक सबसे बड़ी चीज है जो मेरे को वेल्डिंग से कटिंग को अलग करती है।
ये जो है ये किसकी नोजल है? ये है बेटा आपकी वेल्डिंग नोजल। और ये वाली जो दिख रही है बेटा आपको, ये है आपकी कटिंग नोजल। और अगर मैं वेल्डिंग लिख रहा हूं तो आपको पता होना चाहिए कौन सी वेल्डिंग, हम गैस वेल्डिंग के बारे में पढ़ रहे हैं, ठीक। क्या अंतर देख रहे हो बेटा आप? इसका फ्रंट व्यू अगर आप देख रहे हो तो आपको, आपने क्या देखा इसमें? क्या देखा इसमें? आपने देखा होगा इसमें कि इसमें क्या है, होल का डिफरेंस है, एक में ज्यादा होल है और एक में कम है। गैस वेल्डिंग की जो नोजल होती है उसमें बेटा एक सिंगल होल होता है और इससे ही क्या निकलता है आपका mixture of C two H two and O two, मतलब मिक्सचर ऑफ ऑक्सीजन और एसिटिलीन। लेकिन बगल में जो गैस कटिंग की नोजल आप देख रहे हो बेटा, इसमें आप सेंटर में एक छेद देख रहे होंगे बेटा, एक होल आप सेंटर में देख रहे होंगे बेटा, एक होल ये वाला है और कुछ होल बेटा इसके चारों तरफ होंगे। एक होल बेटा सेंटर में है और कुछ होल उसके चारों तरफ है। क्या होता है बेटा, जो सेंटर वाला होल है, सेंटर होल है जो, इससे निकलता है jet of pure oxygen. Jet of pure oxygen का मतलब है बेटा ऑक्सीजन निकलता है बहुत हाई प्रेशर में। उस हाई प्रेशर में जब कोई चीज निकलती है मैं उसको क्या बोलता हूं, jet. Jet of pure oxygen. किससे? बीच वाले होल से। प्योर ऑक्सीजन, मिक्सचर नहीं, केवल प्योर ऑक्सीजन। और साइड के जो बेटा होल हैं इससे निकलता है ओ, इससे निकलता है बेटा O2 and C2H2। अब बेटा इतना, इतने बार हमने डिस्कस कर लिया है, अगर मैं शॉर्ट में भी लिखूं तो आपको पता लगना, लग जाना चाहिए। O2 मतलब ऑक्सीजन पूछा जाता है बेटा, आपको पता होना चाहिए। C2H2 किसका फॉर्मूला होता है, केमिकल फॉर्मूला होता है आपका एसिटिलीन का, ठीक। यहां से निकलता है आपका O2 C2H2 का मिक्सचर।
इतनी बात मेरी क्लियर होगी बेटा, इतनी बात मेरी क्लियर होगी। सेंट्रल वाला जो होल होगा, इसके मेन जो अंतर है वो किसमें है, नोजल में बेटा। इसमें केवल एक होल है, जिससे क्या निकल रही है आपकी, इससे क्या निकल रही, मिक्सचर, मिक्सचर किसका, C2H2 and O2। इसमें एक ही होल है और इससे क्या निकल रहा है, दोनों गैस का मिक्सचर। लेकिन इसमें क्या है, एक सेंटर में तो है, उसके चारों तरफ भी है। सेंटर से निकलेगा प्योर ऑक्सीजन, और किस फॉर्म में, जेट की फॉर्म में, मतलब हाई प्रेशर की फॉर्म में। और इसके जो चारों ओर होल है बेटा, इससे निकलेगा आपका मिक्सचर किसका, O2 and C2H2 का। इतनी बात मेरा क्लियर होगी बेटा। एक चीज और पूछा जाता है बेटा क्वेश्चन, जब हम कटिंग करते हैं बेटा, फॉर एग्जाम्पल ये मेरा क्या है आपका, ये क्या है मेरा, ये मेटल पीस है, ये मेटल पीस है। यहां पर क्या है आपकी, ये क्या आपकी नोजल है, नोजल है। ये नोजल जैसे ही आपकी आगे की तरफ मूव कर रही है, ये कटिंग करते हुए आगे बढ़ रही है। तो जितना पोर्शन बेटा ये कट करते हुए, जितना मोटा, अब जितना आपका क्या कहते हैं, जितनी थिकनेस, ये मैं बोलूं कि आपकी क्या करती है बीच में, जितना कट करते हुए आगे बढ़ता है आपकी कटिंग टॉर्च, जितना गैप मारते हुए चलता है आगे, उस पोर्शन को मैं क्या बोलता हूं, इसको बोलता हूं बेटा मैं क्या, इसको जितना पोर्शन इसने काट काटते हुए आगे बढ़ा है, इसको बोलता हूं बेटा मैं कर्व। क्या बोलता हूं, कर्व। पूछा जाता है बेटा गैस कटिंग में जितना जो पोर्शन करते हुए आगे बढ़ता है उस पोर्शन को मैं क्या बोलता हूं, उस लेंथ को क्या बोलता हूं, उस थिकनेस को मैं क्या बोलता हूं, उसको बोलता हूं मैं कर्व। इतनी बात क्लियर होगी बेटा। इसके बाद हम आते हैं बेटा बहुत इंपॉर्टेंट चीज पे, नोजल। नोजल जो होती बेटा, नोजल वो कैसे, नोजल क्या होती है, नोजल को कैसे हम नंबर में डिनोट करते हैं, नंबर में एक नंबर की नोजल अगर आप मांगोगे किसी से, अगर आप किसी शॉपकीपर के पास जाते हो, खरीदने जाते हो, तो आप कैसे बोलोगे एक नंबर की नोजल दे दो, दो नंबर की नोजल दे दो। और हर एक नंबर किसी स्पेशल थिकनेस के लिए होती है। जैसे फॉर एग्जांपल सबसे बड़ी बात, जो ये नंबर होते हैं बेटा एक से नब्बे तक होते हैं, ये आपका क्वेश्चन पूछा जाता है कि नोजल जो आती है कितने से कितने नंबर के बीच आती है, तो ये आती है एक से नब्बे के बीच। ये कितने आती है आपकी? एक से नब्बे के बीच नोजल। और हर एक नंबर, एक नंबर की अगर नोजल हो तो वो 0.8 mm मोटी थिकनेस प्लेट को काटने के लिए यूज होगी। अगर मैं कहूं दस नंबर की नोजल दे दो साहब, तो इसका मतलब वो समझ जाएगा जिसने आप, जिससे आपने खरीदनी है कि इसको किसके लिए चाहिए, इसको चाहिए आप साहब, इसको चाहिए चार एम एम मोटी सीट को काटने के लिए। 90 एम एम पच्चीस से ऊपर, 25 एम एम से ऊपर थिकनेस की कोई प्लेट है आपको, अगर उससे कट काटना है तो उस वहां पर कौन सी आपको नब्बे एम एम, सॉरी नब्बे नंबर की आपकी क्या लगेगी, नोजल लगेगी। क्लियर हो गया? एक चीज आपकी क्लियर होना चाहिए बेटा कि जो नोजल आती है वो किस फॉर्म में आती है आपकी नंबर, उसमें नंबर लिखा होता है, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, तीन, चार नंबर। एक चीज इसके साथ और आपको बता देता हूं बेटा, क्या होता है फ्लैश बैक या बैक फायर, या फिर अगर आपका जो वर्क पीस है बेटा वो अगर साफ नहीं है, उसमें रस्ट लगा हुआ है, तो क्या वो जल के वहां पर कार्बन बनाता है बहुत ज्यादा, और तब क्या हो जाता है आपका, कभी-कभी आपका जो ये ब्लॉक हो जाते हैं, जो ये आपके होल हैं ब्लॉक हो जाते हैं, ठीक। इसके लिए एक नीडल आती, इसके लिए क्या है, एक नीडल सेट आता है, जिस नीडल को आप इसके अंदर डाल के इसको क्या कर सकते हो, आप इसकी सफाई कर सकते हो। इतनी बात मेरी क्लियर होगी बेटा, इतनी बात मेरी क्लियर हो गई, ठीक। आगे बढ़े बेटा, ये देखिए बेटा, ये देखिए बेटा, ये होता है, ये मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूं, ये होता है बेटा ऑक्सी, ये होता है एसिटिलीन जनरेटर। हम कल बात कर रहे थे ना एसिटिलीन जनरेटर, यही वो एसिटिलीन जनरेटर है, एसिटाइलिन जनरेटर। और आप लोगों ने अगर नहीं देखा होगा तो मैं आपको बताता हूं, जहां पर एलमीरा एलमीरा बनती होगी, एलमीरा का काम जहां पर भी होता है या फिर जहां पर सीट मेटल का काम होता है, वहां पर आप ये एसिटिलीन जनरेटर जरूर देखोगे बेटा, इस जनरेटर को। अगर आपको उसको देखना है तो कहीं नहीं, आपको जहां पर सीट मेटल का काम चल रहा होगा, ठीक, या फिर आपका जहां पर एलमीरा बनाते हैं, अलमारी बनाते हैं स्टील की सीट की, सीट मेटल की जो आपकी अलमीरा बनती है, वहां पर आप चले जाइए, वहां पर आसानी से आपको देखने के लिए मिल जाएगा एसिटिलीन। इसमें क्या करते हैं हम, कैल्शियम कार्बाइड डालते हैं, ऊपर से पानी डाल देते हैं बेटा। ये भी दो टाइप की मैंने कल बताया था बेटा, ये भी दो टाइप के होते हैं, क्या, वाटर टू ये क्या होते हैं, दो टाइप के होते हैं बेटा, वाटर टू कार्बाइड या फिर कार्बाइड टू टू वाटर। ये एसिटिलीन जनरेटर। और जब भी मैं एसिटिलीन जनरेटर अगर बोल रहा हूं ना बेटा, तो आपके दिमाग में आ जाना चाहिए हमेशा कि ये लो प्रेशर, ये क्या हुआ आपका लो प्रेशर सिस्टम है। दो type, water to carbide, carbide पे वाटर मिला दो, या फिर वाटर में कार्बाइड मिला दो, या तो कार्बाइड पे वाटर मिला दो या वाटर पे कार्बाइड मिला दो, कुछ भी बोलो। दोनों में जो प्रेशर, गैस का प्रेशर बनता है बेटा, वो थोड़ा कम ज्यादा बनता है, एक में लो बनता है, एक में मीडियम बनता है, इतना ही अंतर है, लेकिन सिस्टम दो है। मेरी बात क्लियर होगी? कल हमने रिएक्शन लिख दी, कैसे आपकी गैस बनती है, क्या, किस, कैसे इसमें गैस बनती है, हम लिख चुके हैं कल। क्या होता है बेटा आपका कैल्शियम कार्बाइड सी ए सी टू, जिसको आप कार्बेट भी बोलते हैं, ठीक। और यही वो आम पकाने के लिए आप डालते हो घरों में, जिससे आपके आम पक जाते हैं, का सी ए टू। अच्छा बेटा, इसको स्टोर करना भी बहुत चैलेंजिंग होता है, इसको बंद करके स्टोर करना पड़ता है। ओपन एटमॉस्फेयर में क्या हो जाता है, राख बन जाता है, क्योंकि रिएक्शन हो जाती है बेटा, और ये बिल्कुल राख बन जाएगा। क्योंकि आपने देखा होगा, अगर आपने कभी, आप लोगों में से किसी ने अगर इसको यूज किया होगा, आपने देखा होगा पेटी के अंदर जैसे हम डालते हैं इसको, कुछ दिन बाद ये क्या हो जाता है आपका हीट निकल जाती है, और उस हीट से आम पक जाता है, और नीचे क्या हो जाती है आपकी राख रह जाती है। तो ये वही कार्ब-, कैल्शियम कार्बाइड, कार-, कार्बेट है। इसमें बेटा हम अगर पानी मिला दें two H two O, two H two O, तो ब-, साहब ये क्या हो जाएगा, ये बन जाएगा बेटा C two H two plus C A O H whole twice, और कुछ आपका हीट निकलेगी। इतना क्लियर हो गया बेटा? ये मैं आपको दिखाना चाह रहा था। ये बेटा पूरा सिस्टम है, ये देखो ये हाई प्रेशर सिस्टम है, ये क्या है लो प्रेशर सिस्टम, ये हाई प्रेशर सिस्टम है। क्यों? क्योंकि ये कॉम्प्रेस सिलेंडर है, ये कॉम्प्रेस सिलेंडर है, ये एसिटिलीन जनरेटर है, इसलिए लो प्रेशर सिस्टम है। ये कॉम्प्रेस सिलेंडर है, सिलेंडर हम बाहर से भ-, भरा के ला रहे हैं, कौन सा कॉम्प्रेस सिलेंडर। तो ये क्या है बेटा, ये आपका कैसा, ये high pressure system, high pressure system. इतना क्लियर हो गया होगा बेटा आप लोगों को। ये क्या आपका, ये आपका लो प्रेशर सिस्टम। जो बेटा आज नए जुड़े होंगे वो एक बार कल वाली, कल, कल वाली वीडियो जरूर देख लें बेटा, कल लाइव क्लास जरूर देख लें, ठीक। हो सकता है आपको कुछ चीज नहीं लगी हो इसमें, या एकदम समझ नहीं आ रहा होगा। ये क्लास कल से चल रही है, मैं कल बेटा फिगर नहीं दिखा पाया था आपको, कुछ डायग्राम नहीं दिखा पाया था।
इतना हो गया बेटा। अब हम नेक्स्ट चलते हैं बेटा, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बेटा हम डिस्कस कर लेते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट, जैसे फॉर एग्जांपल C2H2, बेटा नोट कर लेना जरूर, नोट जरूर कर लें बेटा, नोट जरूर कर लें बेटा। जितना मैंने पढ़ाया बेटा इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप नोट कर लो। कुछ महत्वपूर्ण बिंदु। नंबर एक, C2H2 मतलब एसिटिलीन जो गैस होती है बेटा, इसमें जो आपकी कार्बन होती है वो 92.3% होती है और बाकी बची हुई 7.7, इतना क्लियर हो गया बेटा। C2H2 मतलब एसिटिलीन गैस जो होता है बेटा, दो चीजों से बन की बनी, एक कार्बन एक हाइड्रोजन। इसमें जो कार्बन की मात्रा होती है बेटा, सॉरी, वो कितनी होती है इसमें 92.3% जो परसेंट जो होती है आपकी क्या होती है कार्बन, और 7.7% जो होती है इसमें क्या होती है बेटा आपकी हाइड्रोजन होती है। एक पॉइंट। दूसरा पॉइंट जो है बेटा, गैस वेल्डिंग में जितनी भी गैसेज यूज होती है, चाहे मैं एसिटिलीन की बात करूं, चाहे मैं एलपीजी की बात करूं, चाहे मैं हाइड्रोजन की बात करूं, चाहे मैं कोल गैस की बात करूं, सबसे ज्यादा फ्लेम का जो टेम्परेचर मुझे मिलता है बेटा वो किसका मिलता है, ऑक्सी एसिटिलीन गैस का। तो अगर मैं बढ़ते क्रम में लिखूं तो सबसे ज्यादा जो टेम्परेचर मुझे मिलता है वो किसका मिलता है, C2H2।
गैस फ्लेम का तापमान सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा ऑक्सी सबसे ज्यादा ऑक्सी एसीटाइलिन फ्लेम का होता है। और ये लगभग कितना होता है? इकतीस सौ इकतीस सौ डिग्री सेल्सियस से तैतीस सौ डिग्री सेल्सियस तक बेटा। इतनी बात मेरी क्लियर होगी बेटा। इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट बेटा, सबसे ज्यादा तापमान की फ्लेम मुझे किससे मिलती है? एसिटिलीन से। ये सारी की सारी जब ऑक्सीजन के साथ जलेगी, इसमें ऑक्सी ऐड कर देता हूं मैं, ऑक्सी ऑक्सी ऑक्सी। सबसे ज्यादा टेम्परेचर जो मुझे मिलेगा वो उस किसमें मिलेगा? ऑक्सी एसिटिलीन फ्लेम में, उसके बाद एलपीजी में, उसके बाद H2 में, उसके बाद सबसे कम कोल में। ये आपको पता होना चाहिए बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है, कभी पूछ लिया जाता है। क्लियर हो गया बेटा? तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट, कलर कोड। सिलेंडर, दो ही चीजें बेटा कलर कोड में सबसे ज्यादा, और होस। सिलेंडर भी दो होंगे, एक होगा सी टू एच टू का और एक होगा ऑक्सीजन का। कलर जो होगा बेटा इसमें क्या होगा आपका? मैरून। और जो मैं यहां पर लिख रहा हूं ना बेटा, कलर कोड जो मैं लिख रहा हूं अकॉर्डिंग टू बीआईएस नॉर्म्स है, मैं किसी बुक से नहीं लिखा रहा हूं, मैं वो लिखा रहा हूं जो बीआईएस कहता है। और जो बीआईएस कहता है वो मार्केट में मुझे गैस होस पाइप मिलता है। अगर वो नहीं मिलता है, अगर वो उस कलर कोड का नहीं है, वो तो वो बिल्कुल नॉर्म्स के हिसाब से नहीं चल रहा है।
मेरी बात समझ रहे हो? तो अगर आप कैटलॉग उठा के देखेंगे, जो मैन्युफैक्चरर है, जो इस जो इस सिलेंडर को या फिर जिस होस पाइप को बनाते होंगे, आप उनके कैटलॉग में साफ साफ देख सकते हो कि साहब इसका जो कलर है वो ये है। थोड़ा रिसर्च करना सीखिए बेटा, किताबों पे ही डिपेंड मत रहिए। क्लियर हो गया? ऑक्सीजन का जो सिलेंडर होता है बेटा वो किस चीज कलर होता है? ब्लैक कलर का होता है। यहां पर एक पॉइंट मैं और बता दूं बेटा, कार्बन डाइऑक्साइड का जो सिलेंडर होता है वो भी ब्लैक ही होता है, लेकिन उसका जो नेक होता है वो नेक में क्या होता है? व्हाइट कलर की रिंग बनी होती है। उसकी जो नेक है ये समझ लो ये व्हाइट कलर की होती है। ठीक, होस पाइप जो है ये भी बेटा दो सी टू एच टू के लिए अलग होगा, ऑक्सीजन के लिए अलग होगा। ये जो सी टू एच टू के लिए जो होता है बेटा ये किस कलर का होगा हमेशा? रेड, और ऑक्सीजन के लिए जो होगा ये ब्लू। यहां पर सबसे ज्यादा प्रॉब्लम होने वाली है आप लोगों को कि सर हम बुक में तो हमारा ये लिखा हुआ है, लेकिन मैं आपको वो बोल रहा हूं जो बीआईएस बोलता है अकॉर्डिंग टू बीआईएस नॉर्म, और आईएसओ भी यही बोलता है। मेरी बात क्लियर होगी? तो इसी को ज्यादा कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए इसमें। ठीक, आगे बढ़ते हैं बेटा, टाइम नहीं हमारे पास। ठीक, इसके बाद चौथा पॉइंट जो है बेटा, गैस सिलेंडर को हमेशा सीधा रखा जाता है। गैस सिलेंडर को सीधा खड़ा करके रखा जाता है। अब क्यों? ये तो ठीक है, लेकिन क्यों? क्या होता है बेटा, एसिटिलीन का सपोज आपका पास फॉर एग्जांपल कोई सिलेंडर है, उसमें मैं मिला रहा हूं लिक्विड एसीटोन, उसमें कभी-कभी जो है अंदर कोई लिक्विड चला जाता है, कोई पानी पानी टाइप का चला जाता है। और एसिटिलीन के केस में तो अगर मैं बात करूं तो वहां पर हम लिक्विड एसीटोन उसमें मिला रहे हैं। तो अगर टेढ़ा होगा बेटा, झुका हुआ होगा या फिर लेटा हुआ होगा, तो हो सकता है प्रेशर के साथ आपका जो लिक्विड एसीटोन है वो भी आपका टॉर्च से बाहर निकल जाए। क्यों? क्योंकि सिलेंडर में हम और बहुत सारी चीजें मिलाते हैं, वो हो सकता है वाल पे आ जाए या प्रेशर रुक जाए वहां पर, कुछ भी हो सकता है आपको। इसलिए हमेशा हम जब काम करते हैं बेटा इसको, तो कैसे खड़े होकर रखे जाते हैं और एक दूसरे से डिस्टेंस में रखे जाते हैं। और अगर इनको मूवमेंट भी करना है तो उसको क्या यूज करते हैं हम? ट्रॉली यूज करते हैं। कभी-कभी क्वेश्चन पूछ लेता है बेटा, गैस को अगर मूवमेंट करना है, ये नहीं कि उसका रोल बनाया और पांव से उसको रगड़ते हुए ले चले, नहीं, कैसे यूज करते हैं बेटा इसको? ट्रॉली में इसका क्या करते हैं, ट्रांसपोर्ट करते हैं। मेरी बात क्लियर होगी? ठीक। अच्छा एक चीज बताना बेटा, मैं भूल गया आपको, अभी मेरे को दिमाग में आया क्लिक करके।
लिक्विड एसीटोन की बात कर रहा था ना मैं, लिक्विड एसीटोन वो क्या करता है, प्योर एसिटिलीन जो होता है उसको डिसॉल्व कर देता है। अच्छा, उसकी एक खासियत होती है बेटा, वो एक पार्ट लिक्विड एसीटोन एसिटाइलिन, एसिटाइलिन के 25 पार्ट को लिख सकते हैं बेटा, इंपॉर्टेंट पॉइंट, एक पॉइंट लिक्विड एसीटोन एसिटाइलिन के 25 पार्ट को डिसॉल्व कर देता at room temperature and room pressure, atmospheric pressure. एक पार्ट रूम टेम्परेचर पे 25 पार्ट को कर दे रहा बेटा। अब आप ये बताइए कि जो गैस भरी होती है आपकी किसमें, सिलेंडर में, किसके सिलेंडर में, एसिटिलीन के सिलेंडर में, उसका जो प्रेशर होता है वो कितना होता है, लगभग 15 से 16 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक, तो एक इस, इतने पे इतना कर रहा है तो उसमें कितना करेगा, 15 इंटू पच्चीस। अब लगा लो कितनी ज्यादा मात्रा में जो है ये अपनी गैस को जो है डिसॉल्व कर देता होगा। ठीक, इतना ज्यादा हम नहीं जाएँगे बेटा, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है, ये पार्ट पूछ लेता है। ठीक, इसके बाद बेटा नेक्स्ट पॉइंट जो आता है आपका, ये क्या होगा आपका, इसके बाद नेक्स्ट जो पॉइंट आता है बेटा, एक आता है आपका कि अगर आपका बैक फायर अगर करे या फिर आपकी जो लॉ है फ्लैश बैक करे या फिर बैक फायर आए और फायर जो है आपका धीमी गति से अंदर की तरफ विलुप्त हो जाए या अंदर की तरफ लुप्त होने लगे, तो आप क्या करेंगे ऐसे केस में? फायर बैक या फिर फ्लैश बैक की केस में आप क्या करेंगे? अगर आपके अंदर की तरफ अगर जा रहा है ऐसे केस में क्या करेंगे आप बेटा? सबसे पहले ऑक्सीजन का जो रेगुलेटर है उसको बंद कर देंगे, ठीक, उसके बाद एसिटिलीन करेंगे और तुरंत जो है अपनी टॉर्च पानी में डुबो देंगे।
ये पूछा जाता है बेटा, ये पूछा जाता है। लेकिन ये केस किस चीज का है? जब कंडीशन हो गई, जब ऐसी कंडीशन हो गई कि आपकी जो लौ है वो अंदर की तरफ जा रही है, अंदर की तरफ खींचते हुए अंदर जा रही है। लेकिन अगर मुझे प्रिकॉशन लेना है ताकि ये कंडीशन ना आए, तो ध्यान रखना बेटा, खोलते समय भी हम एसिटिलीन का जो सिलेंडर है या फिर एसिटिलीन का जो वाल्व है वो हम पहले ओपन करते हैं, उसके बाद ऑक्सीजन करते हैं, और बंद करते हुए भी यही प्रोसेस अप्लाई करते हैं, एसिटिलीन का पहले और ऑक्सीजन का बाद में। मैं इस पॉइंट को लिख नहीं रहा हूं बेटा, मैं इस पॉइंट को लिख नहीं रहा हूं, इतना आपको क्लियर हो जाना चाहिए। मैंने दो चीज बोली यहां पर, खोलने और बंद करने का नॉर्मल कंडीशन में, ताकि फ्लैशबैक ना हो। पहले से ही मैं क्या लेकर आऊं, सिक्योरिटी, आपको सेफ्टी प्रिकॉशन ले रहा हूं। इसके लिए मैं क्या करूंगा, पहले जो है हमेशा एसिटिलीन का वाल्व बंद करूंगा, उसके बाद ऑक्सीजन का करूंगा। लेकिन अगर फ्लैशबैक बैकफायर की कंडीशन हो जाए तो मैं क्या करूंगा, तुरंत ऑक्सीजन का पहले बंद करूंगा, उसके बाद एसिटिलीन का, और तुरंत पानी में डुबो दूंगा अपनी टॉर्च को। आपने देखा होगा गैस वेल्डिंग में तुरंत वहां पर बगल में पानी रखा होता है हमेशा। ये बात मेरी क्लियर होगी बेटा। एक इंपॉर्टेंट भाई, इंजेक्टर टाइप ब्लो पाइप जो होता है बेटा, इंजेक्टर टाइप ब्लो पाइप दोनों, दोनों injector pipe high pressure, high pressure and low pressure system, system दोनों के लिए यूज होता है। ये भी इंपॉर्टेंट है बेटा, ये भी इंपॉर्टेंट है। इंजेक्टर टाइप ब्लो पाइप जो है वो हाई प्रेशर और लो प्रेशर सिस्टम दोनों सिस्टम के लिए, चाहे आपका एसिटिलीन जो सिलेंडर है वो कॉम्प्रेस करके भरा हो या फिर आप वहीं पर बना रहे हो एसिटिलीन जनरेटर सर, दोनों जगह एक ही वो एक ही low pressure injector type pipe आपका चल जाएगा, लेकिन हाई प्रेशर नहीं चलेगा। हाई प्रेशर केवल हाई प्रेशर के लिए ही चलेगा। ठीक, सातवां, पूरक धातु, पूरक धातु बेटा, पूरक धातु इसको क्या बोलते हैं हम, फिलर मेटल का मेल्टिंग पॉइंट हमेशा हमेशा आधार धातु से कम होगा, आधार धातु से कम होता है, आधार धातु से कम होता है। पूछ लेता बेटा ये छोटे छोटे क्वेश्चन, पूछ लेता है छोटे छोटे क्वेश्चन। हमेशा रफीक मोहम्मद हमेशा एसिटिलीन का पहले ओपन होता है। बेटा नॉर्मल कंडीशंस की बात करें, ऐसे तो फिर बहुत सारी कंडीशंस है, विदाउट इतनी कंडीशंस मैं यहाँ पर बता भी नहीं पाऊंगा अभी आपको, इतनी कंडीशंस है। लेकिन नॉर्मल कंडीशन की अगर मैं बात करूं, रफीक मोहम्मद, एक चीज क्लियर कर दूं बेटा, एसिटिलीन नॉर्मल कंडीशन में हमेशा, नॉर्मल कंडीशन में मैं एक चीज यूज कर रहा हूं, नॉर्मल कंडीशन में हमेशा एसिटिलीन का जो सिलेंडर, एसिटिलीन का जो वाल्व है हमेशा वो पहले बंद करेंगे, ताकि जो है फायर बैक और, अ, जो क्या कहते हैं, अ, फ्लैश बैक, ये ऐसी कंडीशन से बचा जा सके। लेकिन मैंने एक दूसरा पॉइंट भी बोला, अगर ऐसी कंडीशंस हो जाती है कि आपकी लॉ जो है क्या बैकफायर आने लग जाती है, आपकी जो, जो, जो लॉ है वो अंदर की तरफ विलुप्त होने लग जाती है, तो ऐसे केस में आप ऑक्सीजन का वाल्व बंद करके उसके बाद एसिटिलीन का बंद कर, बंद करोगे और जो टॉर्च है आपका वो क्या करोगे आप सीधे किसमें पानी में डुबो दोगे। क्लियर हो गया मेरी बात? ठीक, इसके बाद बेटा और पॉइंट में चलते हैं, नेक्स्ट पॉइंट में चलते हैं बेटा। कौन सा पॉइंट था ये? सात आठ। अच्छा, फ्लैशबैक जो होता है बेटा आपका, फ्लैशबैक की कंडीशंस क्या क्या होती है आपकी? फ्लैशबैक जो होता है बेटा, फ्लैशबैक की कंडीशंस आपकी क्या क्या हो सकती है? काला धुआं, तेज आवाज, तेज आवाज, काला धुआं, ये पहचान है बेटा, और हल्का विस्फोट, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, हल्का विस्फोट, धप जैसी आवाज आती है। और अगर आप घरेलू स्टोव भी यूज करते होंगे वहां पर भी बेटा ये कंडीशन कभी-कभी आ जाती है। जो घरेलू आप गैस यूज करते हैं, स्टोव यूज करते हैं, वहां पर भी आपने देखा होगा कभी-कभी बड़बड़ा के जलना लग, लग जाता हो, तो वहां पर भी ये कंडीशन कभी आ जाती है। ये क्या बेटा, ये लिख लो बेटा, साथ के साथ आप लिखा भी करो, क्योंकि साथ के साथ लिखोगे तो आपको समझ आए। फ्लैशबैक जो है बेटा, तेज आवाज, काला धुआं और हल्का विस्फोट के साथ, ये इसकी क्वालिटी है फ्लैशबैक की। ठीक, सर पीडीएफ कहाँ मिलेगा? बेटा सब कुछ बता दिया जाएगा, अभी कम से कम पहले जो बेटा पढ़ा रहा हूं यहाँ पर इस पर तो ध्यान दीजिए, ठीक। आप नोट्स लेके आप, हेलो बेटा नोट्स बनाइए साथ के साथ, बेटा नोट्स बनाइए तभी आपको फायदा होगा। और बेटा साथ के साथ लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी करिए बेटा, यही हमारी स्ट्रेंथ होती है। आप जितना लाइक करेंगे, आप जितना शेयर करेंगे चीजों को, ठीक, जितना आप दूसरों को बताएगा उतना बेटा हमें मोटिवेशन मिलता है। हमारा मोटिवेशन यही है, हमारी खुराक यही है। जितना लोग देखते हैं, जितना लोगों से फीडबैक हमें मिलता है, हम उतना अच्छा करने की कोशिश करते हैं, इससे ज्यादा कुछ नहीं होता बेटा। तो ये हमारे लिए ये हमारे अंदर पॉजिटिव ऊर्जा भरता है कि भाई हाँ बच्चों को कुछ क्यों, जितनी आप जिज्ञासु बनेंगे बेटा उतना अच्छा मटेरियल, इतना अच्छा डीप मटेरियल हम लेके आएंगे, ठीक। तो प्लीज बेटा लाइक सब्सक्राइब और शेयर भी जरूर करें, ठीक है बेटा। आगे बढ़ते हैं हम, आगे बढ़ते हैं बेटा। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है बेटा, वेल्डिंग नोजल जो होती है आपकी, वेल्डिंग नोजल जो होती है बेटा आपकी, वो क्या होती है, एक से नब्बे नंबर तक होती है। अब कौन सी कितनी होती है बेटा वो हम, हम पहले बता चुका हूं। ये ये देख रहे हो बेटा, एक दो तीन पांच सात दस तेरह अठारह पच्चीस पैंतीस पैंतालीस पचास, ये नंबर होती है, नोजल्स के नंबर होते हैं। और नंबर किस हिसाब से होते हैं कि आपकी जो बे, आपका जो जॉब है, आपकी जो प्लेट है जिस पे आपने काम करना है, उसकी थिकनेस कितनी है, उस हिसाब से उसके नंबर जो है आपके बढ़ते जाते हैं। इतनी इतनी बात मेरी क्लियर होगी होगी बेटा। वेल्डिंग नोजल एक से नब्बे नंबर तक होती है बेटा, इतनी बात क्लियर होगी। अच्छा एक चीज और बेटा, एक शब्द आता है आपका क्रैकिंग, क्रैकिंग ऑफ वाल्व, या इसको मैं बोलूंगा क्रैकिंग ऑफ वाल्व। ये क्या चीज होती है बेटा? जब बेटा आप अपना वाल्व जो है वो सिलेंडर पे लगा देते हैं, अपना जो आप वाल्व है आप सिलेंडर में फिट कर देते हैं, उसके बाद आप क्या करते हैं, दो तीन बार, दो तीन बार उसका जो व्हील है उसको ओपन ओपन क्लोज करते हैं ताकि जो प्रेशर से गैस बाहर आए।
मेरी बात क्लियर हो रही है बेटा आपको? हम क्या करते हैं, वाल्व, अभी वाल्व पे हमने रेगुलेटर नहीं जोड़ा, रेगुलेटर जोड़ने से पहले हम क्या करते हैं, उसको दो तीन बार खोलते हैं और बंद करते हैं ताकि गैस का जो प्रेशर है वो बाहर आए, और बंद करते हैं, खोलते हैं, बंद करते हैं, खोलते हैं, बंद करते हैं। इससे क्या होगा, अंदर बेटा अगर कोई उसके आ, क्या बोलते हैं वाल्व की ओपनिंग में अगर कुछ वहां पर जंग जुंग रस्ट रुस्ट है या फिर कोई गंदगी है या फिर कुछ भी चीज आपकी वहां पर अगर होगी फंसी हुई तो प्रेशर के साथ वो बाहर निकल जाएगी। इसको मैं बोलता हूं बेटा क्रैकिंग ऑफ वाल्व। ये क्या होता है बेटा, रेगुलेटर लगाने से पहले वाल्व को दो तीन बार खोल के बंद करना, वाल्व को दो तीन बार खोलना बंद करना, खोलना एवं बंद करना, बंद करना, ताकि
ऑक्सीजन बिना केमिस्ट्री नहीं पढ़ सकते।
फंसी हुई
ट्रिक बनाई है।
गंदगी
ऑक्सीजन केमिस्ट्री नहीं पढ़ सकते।
बाहर आ जाए।
ट्रिक बनाई है।
क्लियर हो गया बेटा? क्लियर हो गया बेटा? ठीक, आगे बढ़े बेटा। इसके अलावा बेटा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं लिख नहीं रहा हूं बेटा, सिलेंडर की जो की होती है, जनरली एक छोटे मोटे क्वेश्चन है बेटा, ये पूछा जा पूछे जाते हैं और आपको पता होना चाहिए, ये आपको सेफ्टी प्रिकॉशंस में भी आते हैं, क्योंकि कोई भी आप यहाँ आईटीआई लेवल पे आप कुछ भी चीज अगर पढ़ते हो बेटा, उससे पहले आप उसके सेफ्टी प्रिकॉशन जरूर पढ़ते हैं। तो आपकी जो आपकी जो सिलेंडर की की होती है उसको आप अगर अपने वाल्व को खोलने के बाद, अपने वाल्व को खोलने के बाद आप उसको वहीं पर उसको क्या करें, उसको हैंग कर दें, उसको वहीं पर लटका दें, ताकि कोई अगर ऐसी कंडीशंस हो जाती है, लिथार्जिक कंडीशन, उथल पुथल कंडीशन हो जाती है, या फिर कोई एक्सीडेंट हो जाता है, आग लग जाती है, तो आप तुरंत वहां जाके उसको बंद कर सकें। ठीक, तो इसके लिए क्या है, आप उस की को जो हमेशा सिलेंडर के साथ ही रखा रख रखें। ठीक, इसके बाद बेटा फ्लैश बैक अरेस्ट, इसके बाद हम करते हैं, हम पहले कल भी पढ़ चुके हैं बेटा, फ्लैश बैक अरेस्टर का उपयोग किया जाता है किसके लिए, बैक फायर और फ्लैश बैक के लिए। ये कौन सा नंबर था, को रोकने के लिए फ्लैशबैक अरेस्टर का, फ्लैशबैक अरेस्टर का प्रयोग करते हैं। और जैसे ही मैं फ्लैशबैक अरेस्टर बोलता हूं बेटा, कल हमने लेक्चर में बहुत अच्छी तरीके से इसको पढ़ चुका है, ठीक। चार चीजों से बनका बनता है बेटा फ्लैशबैक अरेस्टर जो होता है आपका, इसमें कितनी चीजें होती है बेटा? चार चीजें होती है आपकी। कितनी चीजें होती है इसमें? चार चीजें होती है। एक होता है बेटा नॉन रिटर्न वाल्व, एक होता है बेटा flame arrester, non return valve, एक होता है फ्लेम अरेस्टर, एक होता है प्रेशर सेंसिटिव कट ऑफ, और एक होता है आपका टेम्परेचर। बहुत advance flash back flash back arrester आ रहे हैं बेटा आजकल, देखो कितना एडवांस फ्लैशबैक अरेस्टर आ रहे हैं आजकल। चार चीजें इसमें, नॉन रिटर्न वाल्व, इसको आप चेक वाल्व भी कहते हैं, जिसमें केवल एक तरफ ही आपको क्या हो सकता है, फ्लो हो सकता है कोई फ्लूइड। इसके बाद फ्लेम अरेस्टर भी लगा हुआ है, अगर फ्लेम आ भी जाती है तो फ्लेम को वहां पर क्या कर कर देता है, ट्रैप कर लेता है। इसके बाद प्रेशर सेंसिटिव कटअप, अगर वहां पर उसको लगता है कि जो आपका वर्किंग प्रेशर है उससे ज्यादा प्रेशर वहां पर आ रहा है तो क्या करता है, ऑटोमेटिक वहां से कट हो जाता है। इसके अलावा वहां पर टेम्परेचर सेंसिटिव कटअप भी है बेटा, सेंसर लगे होंगे। इसके अलावा क्या है वहां पर टेम्परेचर, अगर वहां पर टेम्परेचर अगर थोड़ा सा भी बढ़ जाता है तो ऑटोमेटिकली क्या हो जाता है, वहां पर कट ऑफ हो जाता है। दूसरी चीज फ्लैशबैक अरेस्टर जो है बेटा, ये कहां लगा होता है आपका, रेगुलेटर एंड होस पाइप। और ज्यादा ही सेफ्टी प्रिकॉशन आपको लेना है, ज्यादा ही सेफ्टी, तो आप blow pipe and hose pipe के बीच में भी लगाते हैं, के बीच में लगाते हैं।
इतनी बात मेरी क्लियर होगी बेटा, इतनी बात क्लियर होगी, ठीक। ये हम पहले ही पढ़ चुके हैं, कॉम्प्रेस सिलेंडर में होता है, लिख देता हूं मैं यहां पर, कॉम्प्रेस्ड सिलेंडर मतलब high pressure cylinder, high pressure system में, कॉम्प्रेस सिलेंडर में डीए होती है। आईटीआई में एक बहुत शॉर्ट टर्म चलती है, डीए होती है। क्या होती है? डीए मतलब डिजॉल्व्ड एसिटिलीन। कॉम्प्रेस सिलेंडर में डीए डिजॉल्व एसिटिलीन होती है, भरी होती है, भरी होती है। क्लियर हो गया बेटा, ठीक। और क्या मिला जाता है इसके लिए? इसके लिए सी टू एच टू में, सी टू एच टू गैस में लिक्विड एसीटोन मिलाया जाता है। क्लियर हो गया? अच्छा, इसके अलावा कॉम्प्रेस सिलेंडर में पोरस मटेरियल, इसको कहेंगे बेटा छिद्र युक्त पदार्थ, जिसमें बहुत सारे छेद हों। चारकोल, एस्बेस्टोस बहुत ज्यादा यूज करते हैं हम, मैं बता चुका हूं आपको, पहले ही बता चुका हूं क्यों यूज करते हैं इसको। पोरस मटेरियल छिद्रयुक्त मिलाया जाता है, जैसे चारकोल, एस्बेस्टोस, इत्यादि। छिद्रयुक्त स्पॉन्जी, बहुत सारे जैसे स्पंज होता है ना बेटा, उस टाइप के जो अपने में समा ले लिक्विड को, बहुत ज्यादा तरल पदार्थ अगर उसमें मिलाएं तो अपने में समा दे, ठीक। ये किस लिए होता है बेटा, अंदर ये सबसे इंपॉर्टेंट एक वर्ड काम इसका ये भी है, अगर थर्मल डिकम्पोजिशन अगर हो भी जाता है सिलेंडर में हो जाता है तो क्या होता है उसके अंदर क्या होता है, टेम्परेचर बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ेगा तो अंदर का एटमोस्फेयर को ये क्या करता है, कूल करने की कोशिश करता है। इतनी बात क्लियर होगी बेटा, ठीक, इतनी क्लियर होगी बेटा। प्रेशर रेगुलेटर की अगर मैं बात करूं, प्रेशर रेगुलेटर जो होते हैं बेटा, ठीक, प्रेशर रेगुलेटर में जो आपके प्रेशर जो होते हैं आपके, वो जनरली उसमें किसमें होते हैं आपके, पीएसआई में होते हैं आपके, या फिर बार में होते हैं, ठीक। पीएसआई क्या होता है आपका बेटा, पीएसआई क्या होता है, कोई बताएगा मुझे? PSI pound force per unit, pound force per square inch, sorry per square inch. और आप लिख भी सकते हो बेटा, लिख भी सकते हो, एक बार में, एक बार में 14.5 पीएसआई होते हैं, और एक बार में अगर मैं किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर, सेंटीमीटर स्क्वायर की फॉर्म में बात करूं तो होता है बेटा 1.02। छोटी छोटी चीजें आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि जनरली जो प्रेशर रेगुलेटर होते हैं वहां पर आपका जो प्रेशर लिखा होता है किसमें वो लिखा होगा आपका, पीएसआई में होता है, ठीक। इतनी बात बेटा क्लियर हो गई? इतनी बात किसी को कोई प्रॉब्लम, किसी को कोई प्रॉब्लम? ठीक है बेटा, थैंक यू, आज के लिए बहुत है, कल मिलते हैं इसी टाइम पे, ठीक। और बेटा प्लीज फॉरवर्ड जरूर करें, लाइक जरूर करें, सब्सक्राइब जरूर करें, तभी हमको लगता है कि हाँ अच्छा मटेरियल आपको मिल रहा है, आप सेटिस्फाइड हो रहे हैं, आपके काम का मटेरियल है, ठीक। ओके, थैंक यू बेटा, कल मिलते हैं, बाय बाय।